गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अपने अपने घरों में स्वस्थ व सुरक्षित होंगे। बच्चों, Mission Shikshan Samvad के अंतर्गत दैनिक पठन पाठन में आज प्रस्तुत है गृह शिल्प कक्षा सात का पाठ प्राथमिक उपचार। प्राथमिक उपचार क्या है, आइए पढ़ते हैं। प्राथमिक उपचार। स्कूल में भोजन अवकाश था। बच्चे मैदान में खेल रहे थे। कुछ गेंद खेल रहे थे तो कुछ रस्सी कूद रहे थे। अचानक मोनू के पैर में मोच आ गई। वह दर्द के कारण चीखने लगा। सभी बच्चे उसे घेर कर खड़े हो गए। मास्टर साहब भी दौड़ते हुए आए। मास्टर साहब ने सभी बच्चों को घायल मोनू से दूर खड़े रहने को कहा। उन्होंने तुरंत उपचार पेटिका मंगवाई। सभी बच्चे उत्सुकता, उत्सुक थे कि इस बक्से नुमा डिब्बे में क्या होगा। मास्टर साहब ने एक मरहम निकाला और मोनू के पैर में लगा दिया। फिर उस पर क्रैप पट्टी को कस कर बाँध दिया। घायल मोनू को दर्द निवारक दवा भी दी गई। थोड़ी देर के बाद उसे आराम हो गया। उसके बाद मास्टर साहब मोनू को डॉक्टर के पास ले गए। आपने देखा कि मास्टर साहब ने किस प्रकार प्राथमिक उपचार पेटिका फर्स्ट एड बॉक्स की सहायता से मोनू को दर्द में आराम दिलाया। इसी प्रकार हमने, इस प्रकार हमने जाना कि किसी भी घायल या बीमार व्यक्ति को अस्पताल पहुँचाने से पहले उसकी जान बचाने के लिए हम जो कुछ भी उसकी सहायता कर सकते हैं, उसे प्राथमिक चिकित्सा कहते हैं। चिकित्सक के आने के पहले सामान्य व्यक्ति द्वारा दिया गया उपचार जिससे रोगी की प्राण रक्षा में मदद मिल सके, प्राथमिक उपचार कहलाता है। प्राथमिक चिकित्सा के लिए प्राथमिक उपचार पेटिका का होना अति आवश्यक है। हर घर, ऑफिस और विद्यालय में उपचार पेटिका होनी चाहिए, जिससे जिसमें प्राथमिक चिकित्सा से संबंधित सामग्रियाँ जैसे पट्टियाँ, बैंडेड, कैंची, antiseptic lotion, cream, thermometer, balm, elect Electral आदि होना चाहिए। आओ प्राथमिक उपचार पेटिका बनाना सीखें। देखिए बच्चों, इस चित्र में प्राथमिक उपचार पेटिका दी गई है और उसमें क्या क्या सामान होना चाहिए वो भी चित्र में बताया गया है। आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं प्राथमिक उपचार पेटिका। खाली पड़ा दफ्ती का या प्लास्टिक का डिब्बा लें। सफ़ेद कागज़ को डिब्बे के चारों तरफ़ गोंद से चिपका दें। डिब्बे के ऊपर बीच में लाल रंग से प्लस का जोड़ का चिन्ह लगा दें। जोड़ चिन्ह के नीचे प्राथमिक चिकित्सा पेटिका लिखें। फिर डिब्बे के अंदर ऊपर बताई गई सभी सामग्रियों को रख कर रख दीजिए। अपनी प्राथमिक चिकित्सा किट को छोटा रखें। इसमें ऐसा सामान रखें जो कई तरह से काम आ सके। फर्स्ट एड किट बनाने की विधि नीचे दी गई है। आइए पढ़ते हैं। नंबर एक, फर्स्ट एड किट के लिए एक अच्छा बॉक्स चुनें जो बड़ा व पारदर्शी हो। कोशिश करें कि यह बॉक्स वाटरप्रूफ हो। नंबर दो, किट को ऐसी जगह रखें जहाँ से यह दिखे भी और निकालने, निकाली भी आसानी से आसान हो। बच्चों को बता दें कि किट कहाँ रखी है, लेकिन इसे उनकी पहुँच से दूर रखें। नंबर तीन, अपने परिवार वालों को फर्स्ट एड किट के बारे में और इसे इस्तेमाल करने के तरीके के बारे में बताएँ। नंबर चार, अप, अपने फर्स्ट एड बॉक्स के सामान की समय समय पर जाँच करते रहें और एक्सपायर दवाओं को बदल दें। नंबर पाँच, किट में रखने वाले सामान के लिए एक चेकलिस्ट बना लें ताकि आप कुछ रखना भूलें नहीं। और भी जानें, लाल रंग का प्लस चिन्ह का प्रयोग चिकित्सा क्षेत्र में किया जाता है, जैसे हॉस्पिटल, एंबुलेंस, दवाओं की दुकानों आदि में आप इस चिन्ह को देखते हैं। प्राथमिक उपचार पेटिका की ज़रूरत किसी भी जगह पर किसी भी समय पड़ सकती है, इसलिए केवल विद्यालय में ही नहीं बल्कि घर में भी इसे बनाकर रखना चाहिए। आइए बच्चों, गतिविधि देखते हैं। सभी बच्चे अपने घर पर प्राथमिक उपचार पेटिका फर्स्ट एड बॉक्स बनाएँगे। अब हम कुछ बीमारियों के लिए प्राथमिक उपचार कैसे कर सकते हैं सीखेंगे, पढ़ेंगे। सबसे पहले है बे, बेहोशी या मूर्छा। रोगी के मस्तिष्क में किसी दुर्घटना के आघात से व्यक्ति का स्नायु संस्थान प्रभावित होता है अथवा मस्तिष्क के किसी, मस्तिष्क के किसी कारणवश रक्त का प्रवाह कम हो जा, जाए तो भी व्यक्ति को मूर्छा आने लगती है। मनुष्य की सोचने सुनने की शक्ति नष्ट हो जाती है। कारण क्या है इसका? मानसिक तनाव, अचानक डर जाना या सदमा लगना, निर्जलीकरण, सिर पर गहरी चोट लगना, खाली पेट रहना, धूप में देर तक खड़े रहना आदि। लक्षण: चक्कर आना, आँखों के सामने धुंधला हो जाना, जी मचलाना, दिल की धड़कन तेज हो जाना, बहुत ज़्यादा पसीना आना। देखो बच्चों, ये बेहोश हो हो गया है, हो गई है ये लड़की, इसका चित्र है। इस तरह से बेहोशी हो जाती है। अब इसका उपचार देखते हैं, हमें क्या करना चाहिए यदि किसी को मूर, कोई मूर्छित हो जाता है तो। मूर्छित व्यक्ति को ज़मीन पर या चारपाई पर इस प्रकार लिटा देना चाहिए कि उसके पैर ऊपर की ओर हों तथा सिर नीचे की ओर रहे, जिससे रक्त संचार सिर की तरफ तेजी से हो। नंबर दो, रोगी के वस्त्र ढीले कर देना चाहिए, बहुत टाइट कपड़े ना पहने हो। रोगी के आसपास भीड़ एकत्रित नहीं होने देना चाहिए, उसे पर्याप्त वायु मिलना चाहिए। नंबर चार, रोगी के चेहरे पर पानी का छिड़काव करना चाहिए। मुलायम कपड़े को भिगोकर चेहरे को पोंछ देना चाहिए। आवश्यकता पड़ने पर डॉक्टर के पास रोगी को ले जाना चाहिए। अगली बीमारी है मिर्गी। इस प्रकार, यह एक प्रकार का मस्तिष्क विकार है। मस्तिष्क का कार्य तंत्रिका तंत्र को सही काम करने के लिए सूचित करना है, परंतु इस कार्य में बाधा उत्पन्न होने पर रोगी को बार बार दौरे पड़ने लगते हैं। इसका कारण क्या है बच्चों, देखते हैं। दिमागी बुखार, सिर पर किसी प्रकार की चोट लगना, मादक पदार्थों का अधिक सेवन करना, मानसिक तनाव, ब्रेन ट्यूमर, ब्रेन स्ट्रोक आदि। लक्षण क्या है? बेहोश होकर गिर जाना, दांत कस कर जकड़ जाना, मुँह से झाग निकलना, शरीर में झटके आना तथा शरीर का अकड़ना आदि। उपचार देखते हैं बच्चों। पर्याप्त नींद लेनी चाहिए। रोगी को खुली जगह लिटाना चाहिए। तनाव से दूर रखना चाहिए। उसके वस्त्र ढीले कर देना चाहिए। संतुलित आहार लेना चाहिए। डॉक्टर से परामर्श कर उचित दवा लेना चाहिए।